अयोध्या अयोध्या भारत की राज्य उत्तरप्रदेश में इस्तेत है जो पहले फ्यजाबाद डिस्ट्रिक के अंतरगत आते थी लेकिंग नवंबर 2018 में फ्यजाबाद का नाम बदल कर अयोध्या रख दिया गया था जिसे हम सब लोग भागवान स्री राम चंद्र जी की जन्म भूमी के रूप में जानते हैं और यहां की दिवाली पूरे भारत की सबसे प्रमुक दिवाली है और यहां पर दिवाली को बड़ी धूमदाम से मनाये भी जाता है कहा जाता है जब भागवान स्री राम रावर्ण पर बेजय पाकर अयोध्य बापस आयते तब सभी लोगों ने खुशो कर पूरे अयोध्या में दिवाली को पूरे भारत में मनाया जाने लगा और यह हिंदू के सबसे प्रमुक तेहरों में से एक है और बेदों में अयोध अयोध्या में घूमने की छे सबसे अच्छी जगा जहां पर सबसे जादा टूरिस्ट आते हैं नमबर बन पर है स्री राम जन भूमी तियुत्षेत्र यह वह स्थान है जहां पर राम मंदिर का निर्माण कार शुरू हो चुका है और इसी जगह पर भागवान स्री राम चं राम जी की पैड़ी सर्यू नदी के टट पर गाटों की एक स्रंकला है सर्यू नदी के टट पर 14 छोटे छोटे घाट हैं यहां के सबसे प्रमुग घाट गुपतार घाट है जहां पर भागवान स्री राम ने जल समाधी लेकर साके धाम की योर गमन किया था इसलिए कहा जा जो भी इस घाट पर टुपकी लगाता है उसे मुझकी प्राप्ति होती है नंबर थ्री पर है हनमानगड़ी टेंपल हनमानगड़ी मंदिर दसमी सदी का हनमान मंदिर है यह मंदिर 52 का छेतर में फैला हुआ है जब आप इस मंदिर में जाएंगे तो आपको छेतर सिडिया चटनी पड़ेंगी जब अगवान रावड़ पर बेजय पाकर अयुद्या लोठे ते तो हनमान जी यहीं पर रहने लगे ते तो इस योगय का नाम हनमानगड़ पड़ गया था और तो बाद में इसे हनमानगड़ी कहने लगे नमबर फोर पर है कनक भवन कनक भवन जाता कहकी ने सिता जी को यह महल उफ़ार के रूप में दिया था नमबर फाइब पर है दसरत महल दसरत महल अयुद्या में चौक अयुद्या रोड़ पर इस्तेत हैं पताए जाता है कि राजा दसरत तरेतायोग में अपने परिवार के साथ यहीं पर रहते थे यह उनका मह लेकिन अब इस जगह को मंदर में तब्दील कर दिया गया है अयुद्या में महराजय तसरत के इस महल को बड़ा इस्थान और बड़ी जगह के नाम से भी जाना जाता है नमबर सिक्स पर है नागेश्वरना टेंपल यह मंदर अयुद्या में राम की पैड़ी पर स्तेत है कहा जाता है कि इस मंदर के स्थापना स्री राम चंदर जी के पुत्र कुछ ने की थी और यह मंदर भगवान सिप को समरपेथ है तो इसलिए महासिपरात्री हिशत के होरों पर यहां पर हजारों भक्त आते हैं तो गाइस इस वीडियो में तना ही अगर आप लोग को इस वीडियो पसंद आईए तो इस वीडियो को लाइक करें और इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी ज़रू सब्सक्राइब करें झाल झाल